देखिए, अक्सर देखा जाता है negotiable instrument act section 138 cheque bounce cases पर कहा जाता है कि राजीनामा कर लिया जाए, आपस में सेटलमेंट कर लिया जाए ताकि मैटर वहीं पर ही रफा दफा हो जाए। लेकिन अक्सर देखा जाता है ऐसा होता नहीं है और बाद में चल करके जेल का सज़ा मिल जाता है या फिर जो fine का प्रावधान कानून पर डाला गया है उसके तहत डबल दी अमाउंट आपको fine देना पड़ता है। अभी यहीं पर ऐसा एक नया judgement आपको बताऊंगी जहां पर कुछ नया चीज़ देखने को मिला है। अब कैसा नया बात है, कैसा नया चीज़ है? सबसे पहले आर्टिकल 142 ऑफ the constitution of india, यानी कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 142 को इस्तेमाल करते हुए Supreme Court केस को क्वैश कर रहे हैं, ठीक है, मतलब खारिज कर रहे हैं। अब क्या है ये फैक्ट्स, ये judgement से क्या सबक लेना है आपको? पहली बात तो ये decision को सिंपल बनाने के लिए मैं चार बुलेट पॉइंट्स पर इसको डिवाइड कर चुकी हूँ। सबसे पहले क्यों आर्टिकल 142 के बारे में ऑनरेबल Supreme Court बताए, ठीक है। नंबर टू, हाई कोर्ट का जो decision है उसको खारिज किया गया था, क्यों? नेक्स्ट, क्यों यहाँ पर अक्विटल दिया गया, बेकसूर खलास क्यों किया गया, यानी कि डिफेंस के फेवर में गया और complainant पार्टी के अगेंस्ट पड़ गया। अब ऐसा क्यों है? डजंट मैटर complainant पार्टी हो या फिर रिस्पोंडेंट पार्टी हो, दोनों के काम में ही ये judgement लगेगा। और लास्ट पॉइंट पर रहेगा जस्ट अ सजेशन आपके लिए, क्या सबक लेना है आपको। तो केस का नाम है A S pharma private limited versus Niyati medical private limited. सबसे पहले वही 138 में Cheque Bounce होता है, मजिस्ट्रेट के पास कंप्लेंट केस के थ्रू केस पहुंच जाता है, मजिस्ट्रेट के पास बहस होता है, मैटर आगे चलता है, फिर बाद में जाकर के रिस्पोंडेंट पार्टी कंपाउंड के लिए एप्लीकेशन दाखिल कर देते हैं। complainant पार्टी का हक का जो कंपनसेशन है, जो क्षतिपूर्ति है, मुआवजा इंटरेस्ट के साथ उसको भी चुका दिया गया था। अभी मैटर को आगे खींच के क्या फायदा, चलिए यहाँ पर कंपाउंड कर लेते हैं। तो Section 147 ऑफ द NI Act को इन्वोक किया जाता है। ट्रायल कोर्ट से judgement आता है कि नहीं, हम लोग यहाँ पर कंपाउंड नहीं करेंगे, एप्लीकेशन को खारिज करते हैं क्योंकि complainant पार्टी सम्मति नहीं दे रहे हैं कंपाउंड करने के लिए। मैटर पहुंच जाता है हाई कोर्ट के पास और judgement पर बोले हम लोग Section 482 CrPC अभी नया कानून में यानी कि भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में ये बन गया है 528, 528। तो इसको इस्तेमाल करते हुए ये पर्टिकुलर Cheque Bounce केस को क्वैश कर देते हैं, खारिज कर देते हैं, ठीक है। अभी 482 क्या कहता है मालूम है? ये हाई कोर्ट का एक इनहेरेंट पावर है, इसको इस्तेमाल करते हुए हाई कोर्ट कोई भी प्रोसीडिंग्स को क्वैश यानी कि खारिज कर सकते हैं, तो खारिज हो जाता है मैटर।
अभी हाई कोर्ट का रीजन क्या था देखिए जरा। complainant पार्टी वो सम्मति दे रहा है या फिर नहीं दे रहे हैं कंपाउंड करने के लिए, ये कोई मैटर नहीं करता है। कंपेंसेशन डिपॉजिट किया गया है तो खारिज भी होना चाहिए, फेयर इनफ है ना। लेकिन मैटर अभी पहुंचता है ऑनरेबल Supreme Court के पास, complainant पार्टी लेकर के पहुंचते हैं। complainant का कहना ये है, देखिए I am not judging someone, but क्षतिपूर्ति का अमाउंट मिल गया है, उसके बाद वो सम्मति भी नहीं दे रहे कि मैटर को कंपाउंड किया जाए। अभी यहाँ पर एक्यूज्ड पर्सन करे तो करे क्या, तो यहीं पर माननीय Supreme Court बोले Section 138 Negotiable Instrument Act के अंदर कंपाउंड करने की धारा है Section 147, और यहीं पर complainant पार्टी का सम्मति अनिवार्य है, इनके सम्मति ना लिए हो ही नहीं सकता कंपाउंड। कंसेंट तो ज़रूरी है, लेकिन ये केस एक परफेक्ट केस है, बिफिटिंग है 142 को इस्तेमाल करने का, और यही इस केस में हुआ भी। तो बोले हाई कोर्ट यहाँ पर गलत की है मैटर को खारिज करके 482 का पावर इस्तेमाल करके, ठीक है, number one. Number two, quashing and compounding ये दो अलग-अलग चीज़ है। तो लस्सी और छाछ दो अलग-अलग चीज़ है, है ना। इस तरीके से ऑनरेबल कोर्ट बोले ये एक एब्सोल्युटली परफेक्ट केस है आर्टिकल 142 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ india को इस्तेमाल करने का। ये judgement पास करते हैं, केस का सिचुएशन बहुत ही यूनिक है और केसेस को भी रेफर किया गया, उनमें से एक है Raj Reddy Kalem versus state of Haryana. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है, इसके ऊपर एक और वीडियो आएगा। तो Supreme Court यहाँ पर रूल किए 138 Cheque Bounce केस में 147 पर कंपाउंड करने के लिए complainant का कंसेंट जरूरी है। नंबर टू, हाई कोर्ट यहाँ पर गलत किए हैं 482 को इस्तेमाल किए। नंबर थ्री, परफेक्ट केस है, अंडर आर्टिकल 142 इस्तेमाल करके इसको क्वैश कर देना चाहिए। ये एक ऐसा पावर है सिर्फ Supreme Court ही इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर कोर्ट मतलब कंप्लीट जस्टिस करने के लिए, न्याय करने के लिए ये देख पा रहे हैं कि सब कुछ प्रमाण हो चुका है, कौन दोषी है और कौन दोषी नहीं है, इसको अप्रोप्रिएट रिलीफ मिल पा रहा है या फिर नहीं। आर्टिकल 142 क्लॉज 1 के तहत मैटर को क्वैश कर सकते हैं। तो यही हुआ यहाँ पर भी, for the ends of justice. अभी यहीं पर कोर्ट एक चीज नोट डाउन करने के लिए कहे कि आर्टिकल 142 सिर्फ और सिर्फ Supreme Court के लिए है, Supreme Court ही इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहीं पर जस्ट सजेशन समरी आपके लिए, रिवर्स प्रिजम्पशन के बारे में सुना है ना, इसको खारिज करना पड़ता है, रिबाट करना पड़ता है। साधारण लैंग्वेज में समझिए, अगर आपके तरफ के एविडेंस भारी बन जाता है तो इनके तरफ पेंडुलम शिफ्ट हो जाएगा, यानी कि इनको एविडेंस लाना पड़ेगा सॉलिड। लेकिन अगर इनका एविडेंस मजबूत हो जाता है तो क्या, तो आपको देना पड़ेगा मजबूत एविडेंस। जो कहेगा कानूनी रूप में पैसा चुकाना है और जो कहेगा कि नहीं नहीं कोई पैसा वगैरह मिलना नहीं है, इसके फेवर में एविडेंस का पालना को मजबूत करना पड़ेगा। और ये दोनों Section को एक साथ पढ़ना पड़ता है। अभी कंक्लूजन पर कोर्ट मैटर को खारिज ही करते हैं और बोले इस पर्टिकुलर मैटर से जो सारा का सारा केसेस चल रहा है सभी को हम लोग क्वैश कर देते हैं। मतलब फुल पेमेंट हो जाने के बाद कोई पर्पस नहीं है कि केसेस को कंटिन्यू करे। अभी हाँ, सिचुएशन कोई अलग होता या फिर 420 वगैरह कुछ ऐसा होता तो वहाँ पर कुछ अलग चीज़ है, उसको भी अलग तरीके से खारिज करवाना पड़ता है। So that's it in this video. उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ वैल्यू मिला है। अगर मिला है एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा और भी लोगों को कानूनी जागरूक बनने में मदद कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।